हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? जल्दी बेटा अपने हाल चाल बता दीजिए। तो आज का लेक्चर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होगा क्योंकि ये आप सबकी डिमांड पे ही लेक्चर आया है। ठीक है, मैं कह रही हूँ आप सबका टॉपिक था कि मैं modals पढ़ाओ पढ़ाओ पढ़ाओ, तो हर बच्चे ने कमेंट सेक्शन में यही लिखा था। तो आप सबकी डिमांड पे मैं आज आपको पढ़ाऊंगी modals को। ठीक है, तो ध्यान से हमें लेक्चर को पढ़ना है। छोटा सा टॉपिक है लेकिन समझने का बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो आपको बेटा बेसिकली यहाँ पे फुल कंसंट्रेशन रखना पड़ेगा, अदरवाइज क्या होगा ना, आपको याद नहीं रहेगा क्योंकि ये मास्टर क्लास है। और भूलना नहीं है, वीडियो के बाद मैं कह रही हूँ पूरी वीडियो ध्यान से देखनी है। वीडियो के बाद अगर कोई doubt आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, वेदर ऑन यूट्यूब या ऐप, आपको आंसर्स मिल जाते हैं। और नेक्स्ट मास्टर क्लास के लिए भी टॉपिक आप ही को डिसाइड करना है, आप ही के डिमांड पे होता है, तो प्लीज़ मुझे वीडियो के बाद देना है, पहले ना देना कि अब कहाँ से पढ़ूंगी मैं ये वाला टॉपिक। ठीक है, लेकिन वीडियो के बाद आप मुझे दीजिएगा, जिस टॉपिक पे सबसे ज़्यादा कमेंट्स आएंगे तो पहले वो लेंगे, लेकिन हर किसी का टॉपिक हम ज़रूर यहाँ पे कंसीडर करेंगे। ठीक है, तो आज का लेक्चर अब हम modals पे स्टार्ट करते हैं। modals बेटा क्या होता है, मैं आपको एक ब्रॉड व्यू यहाँ पे दे देती हूँ। क्या कह रही हूँ, ब्रॉड व्यू यहाँ पे दूंगी। modals होते हैं हमारे वर्ब्स। ठीक है, modals क्या होते हैं बच्चा, वर्ब्स होते हैं। ठीक है, इन वर्ब्स को अगर हमने English में, मैं क्या कह रही हूँ, अगर इन वर्ब्स को हमें English में यूज़ करना होता है, क्या कह रही हूँ, English में यूज़ करना होता है, और इसकी कोई डिफाइंड लिमिट नहीं होती। क्या कह रही हूँ, इसकी कोई डिफाइंड लिमिट नहीं होती या इसकी प्रॉपर गाइडलाइंस नहीं होती। क्या कह रही हूँ, इसकी प्रॉपर गाइडलाइंस नहीं होती, तो हमें ये गाइड नहीं करता। हम कोई भी फॉर्म में modals को यूज़ कर सकते हैं बेटा, कोई भी फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, चाहे हम पास्ट की बात करें, प्रेजेंट की बात करें, तो एक रेगुलर फॉर्मेट यहाँ पे modals का नहीं होता है। क्लियर है? तो एग्जाम्पल modals के मैं यहाँ लिख रही हूँ। ठीक है, हम यहाँ पे एक सिर्फ बेटा ब्रॉड व्यू ले रहे हैं, तो इसे आप कंसीडर मत कीजिएगा कि चैप्टर में सिर्फ हम यही पढ़ेंगे। ठीक है, जिन बच्चों को modals आता है, ठीक है, किन बच्चों को modals आता है? अगर आता है तो प्लीज़ पार्टिसिपेट कीजिएगा और अगर नहीं आता है तो प्लीज़ ध्यान से समझिएगा। ठीक है, modals होते हैं हमारे वर्ड्स। क्या कह रही हूँ? हमारे वर्ड्स। और वर्ड्स कौन से होते हैं? वर्ब, जिसका मतलब है कि कोई वर्ब की फॉर्म यहाँ पे यूज नहीं की जाती। अब मैं आपको ये कह रही हूँ कि हमने अगर रेगुलर लेक्चर नहीं पढ़ा है वर्ब्स का तो आपको मास्टर क्लास नहीं आएगी, लेकिन मैं आपको कह रही हूँ कि मास्टर क्लास में हम छोटे-छोटे टॉपिक ले रहे हैं आपकी डिमांड पे, तो इट मीन्स कि आपको बेसिक मीनिंग अगर नहीं भी आता है तो आपने पार्ट ऑफ स्पीच मेरा देखा है या नहीं देखा, तो उससे आपको बेसिक वर्ब के मीनिंग, एडजेक्टिव के मीनिंग सबका सब पता चल गया होगा। ठीक है, एग्जाम्पल में जैसे मैं कहूँ कैन, ठीक है, कैन का पास्ट टेंस क्या हुआ बेटा? आप बच्चे बहुत बारी मुझे कह रहे हैं टेंसेस पे लेने के लिए। बेटा टेंसेस मेरे को लगता है कि रेगुलर लेक्चर में लेना है, इस वजह से मैं अभी टेंसेस नहीं ले रही हूँ। मास्टर क्लास का पर्पस क्या है? एक क्लास में आपको एक पर्टिकुलर टॉपिक क्लियर हो जाए। टेंसेस पे अगर मैं मास्टर क्लास में भी लेक्चर वन लेक्चर टू लेने लग गई तो रेगुलर और मास्टर में कोई फ़र्क ही नहीं रह जाएगा। ठीक है, तो एग्जाम्पल मैंने कहा कैन और इसका पास्ट होता है बेटा कुड। ठीक है, पास्ट होता है कुड। अब यहाँ पे मैंने आपको कहा कि प्रेजेंट टेंस में अगर विल आ गया तो पास्ट में आएगा वुड। क्या आएगा? वुड। तो यहाँ पे हम जो क्या कह रहे हैं modals के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब बेटा modals को आप ये देखो, अगर आप modals को देखोगे ना तो एक वर्ड आपका निकल के आएगा कि ये मूड है। क्या है ये? मूड है। इट मीन्स ये आपके मूड पे डिपेंड करेगा कि आपको वर्ड्स को कैसे यूटिलाइज करना है। ठीक है, आप वर्ड को कैसे यूज कर रहे हो? परमिशन ग्रांट करने के लिए। परमिशन क्या होता है? आपको अनुमति लेनी हो किसी की। ठीक है, परमिशन मतलब अनुमति लेनी है किसी के। ठीक है, या आपको एडवाइस देनी है, मतलब कि एडवाइस करना, हम किसी को एडवाइस करते हैं, ठीक है, मतलब कि अपना ओपिनियन रखना, तो एडवाइस या ओपिनियन आ सकता है बच्चा यहाँ पे। ठीक है, और अगर हमारे को मूड को डिफाइन करना है तो हम अपनी हैबिट्स के बारे में बता सकते हैं। किसके बारे में? हैबिट्स के बारे में बता सकते हैं। और यहाँ पे हम नरेशंस के बारे में भी बता सकते हैं। मैम नरेशंस क्या होता है बेटा? नरेशंस होता है जैसे कि पास्ट वॉइस को यूज़ करना, हमारे को स्पीच को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में कन्वर्ट करना। तो एक बच्चे का टॉपिक यहाँ पे नरेशंस भी था, तो अ, मेरा यहाँ पे ये मानना है कि मैं नरेशंस पे भी मास्टर क्लास ज़रूर लूँगी। ठीक है, तो आपको अगर कोई भी डाउट होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि आपको क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, सॉरी, तो यहाँ पे हम स्टार्ट कर सकते हैं बेटा, येस और नो, क्या हम स्टार्ट कर सकते हैं? ठीक है, तो यहाँ पे हमारा पहली स्क्रीन जो आ गई वो है हमारी modals पे, तो प्लीज़ ध्यान से इसे पढ़ना है। ठीक है, इसे प्लीज़ ध्यान से पढ़ना है। Screen is not visible full.
ठीक है, दिस इज कटिंग। तो यहाँ पे क्या लिख रखा है, a modal is a type of auxiliary. Auxiliary मतलब कि हेल्पिंग। ऑक्सिलरी का क्या मतलब होता है, हेल्पिंग। ठीक है, तो यहाँ पे क्या ऑक्सिलरी का मतलब ब्रैकेट में ही लिखा है helping. A modal is a type of helping verb. क्या है मॉडल, क्या है, एक हेल्पिंग वर्ब है। लास्ट स्लाइड में भी मैंने आपको यही समझाया, वो वर्ब का फॉर्म जिसे हमारे को गाइड नहीं है कि हमें इस फॉर्म में यूटिलाइज करना है। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से एग्जाम्पल दिए, ब्रॉड व्यू दिया था जस्ट, इसी चीज़ को हम बेस करके चलते हैं। ठीक है, मैं कह रही हूँ इसी चीज़ को हम बेस करके चलते हैं। अब modal is a type helping verb that is use to express. मैंने क्या कहा, that is use to express. जब हमारे को कोई चीज़ को एक्सप्रेस करना हो, मतलब कि उसकी एबिलिटी को दिखाना हो, उसकी पॉसिबिलिटी को दिखाना हो, हमें कोई परमिशन चाहिए या हमारी ड्यूटी है, ऑब्लिगेशन इन द सेंस मतलब कि ड्यूटी। क्या मतलब हुआ, ड्यूटी। क्लियर है, यस और नो? देखिए बेटा, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है, जिस बच्चे ने मुझे कहा है modals लेने के लिए, आई एम वेरी हैप्पी कि आपने ये टॉपिक मेरे को सजेस्ट किया है। ठीक है, बाकी भी आप सजेशन दे सकते हैं। आप वीडियो देख रहे हैं, आपको जो समझ नहीं आ रहा है कमेंट में लिखें, मास्टर क्लास में अगले टॉपिक के मुझे डिस्कशन दे कि भाई हमने ये पढ़ना है। ठीक है, अल्टीमेट मोटिव क्या है, आपको पढ़ना है। ठीक है, आपको जो समझ में आएगा फिर हमें खुशी मिलेगी। ओके, तो अब देखो, a modal is a type of auxiliary verb. Auxiliary का क्या मतलब होता है, हेल्पिंग वर्ब। क्या बोल रही हूँ, हेल्पिंग वर्ब होता है जो एक्सप्रेस कराता है बच्चा एबिलिटी को। किसको, एबिलिटी को। एबिलिटी का क्या मतलब होता है, काबिलियत। आपकी काबिलियत को एक्सप्रेस करता है, वो क्या होता है, वो होते हैं हमारे modals. ठीक है, पॉसिबिलिटी, हम कई बार कई कंडीशंस कर देते हैं कि पॉसिबल ये चीज़ होगी या नहीं होगी। ठीक है, हम सोचते हैं, हमारी जो सोच पे निर्भर होता है उसे हम कहते हैं पॉसिबिलिटी। क्या कहते हैं उसे, हम कहते हैं पॉसिबिलिटी। या हम इसे ये बोलें कि क्या संभावना है। ठीक है, कोई संभावना है उसे हम कहते हैं पॉसिबिलिटी। क्लियर है बेटा, जल्दी मुझे बताइए। और आगे देखिए परमिशन। परमिशन मतलब कि आप मम्मी पापा से परमिशन लेते हो, ठीक है, या अगर आप ऑफिस गोइंग हो तो अपने बॉस से परमिशन लेते हो, अगर आप स्कूल गोइंग हो तो टीचर से परमिशन लेते हो, यस और नो। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, अगर ऑब्लिगेशन, इट मीन्स कि हमारी कोई ड्यूटीज होती हैं। अगर हम घर पे रह रहे हैं तो हमारी क्या ड्यूटी है कि हमारे को पेरेंट्स की कहना मानना है। अगर हम ऑफिस में हैं तो हमें अपने बॉस की कहना मानना है। अगर हम स्कूल में पढ़ाते हैं तो प्रिंसिपल की मानना है, अगर हम स्टूडेंट हैं तो टीचर की मानना है। तो ये हमारी ड्यूटी होती है। क्या होती है, ये हमारी ड्यूटी होती है। क्लियर है? अब यहाँ पे ना बच्चा एग्जाम्पल्स दे रखे हैं। क्या कह रही हूँ यहाँ पे बेटा, एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, ध्यान से हमें पढ़ना।
हमें कोई जल्दी नहीं है modals में। मैं पहले कह रही हूँ, अगर हमने तेज़ पढ़ा ना बेटा, मैं कह रही हूँ तेज़ तेज़ पढ़ा तो आपको कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है। आराम से पढ़ेंगे, कोई जल्दी नहीं है। 45 मिनट्स का लेक्चर है, ठीक है। 45 मिनट्स में हम ये टॉपिक को डेप्थ में क्लियर करेंगे, ठीक है। आगे देखो एग्जाम्पल क्या है, पहला है कैन, ठीक है, पास्ट टेंस हो गया कुड, पास्ट टेंस हो गया, कैन का क्या होता है कुड, ठीक है। उसके बाद बी एबल टू, अगर हमारे को कैन यूज करना है, कुड यूज करना है, बी एबल टू यूज करना है। मैम एग्जाम्पल्स दोगे, एग्जाम्पल्स दोगे हमारे को? यहाँ से तो ये पता चल गया बस मॉडल के ये एग्जाम्पल हैं, यूसेज कैसे होगी, एग्जाम्पल दोगे? अभी एक बारी ब्रॉड व्यू तो ले लो, स्लाइड से तो ब्रॉड व्यू ले लो, उसके बाद समझा रही हूँ ये सारी चीज़ें, ठीक है। सेकंड आ गया हमारा मे या माइट, ठीक है। सेकंड एग्जाम्पल हो गया मे या माइट। मैं कह रही हूँ ये कंसाइज एग्जाम्पल्स नहीं है, modals बहुत टाइप्स के हेल्पिंग वर्ब जो भी आप कहोगे वो modals में आते हैं, ठीक है। तो लेकिन बेसिकली यही चीज़ें यूज़ होती हैं modals में, तो आप प्लीज़ ध्यान से पढ़ें, मैं कह रही हूँ ध्यान से पढ़ो, ठीक है। फिर आ जाता मे या माइट, मे का पास्ट टेंस माइट, क्लियर है। शल या शुड, बेटा एक एक पे ना पूरी डिस्कशन लूंगी, एक एक पे पूरी डिस्कशन लूंगी, प्लीज एक बार ही देखो तो सही, ठीक है। फिर आ जाता है हमारा शल या शुड, ठीक है। फिर आ गया मस्ट, या मस्ट का हो गया have to, okay, and will का हो गया वुड, क्लियर है। तो अब हम पहला डिस्कशन करते हैं, किस पे करेंगे? पहला डिस्कशन हम करते हैं यहाँ पे कुड पे, ठीक है। कैन का कुड, मतलब कि ये चीज़ पे हम पहली डिस्कशन करते हैं, ठीक है। चलो आगे देखो, यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, ठीक है। क्या कह रही हूँ, यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, तो शीट हमारे पास एक्चुअली है नहीं, तो इसी को हम इरेज करके यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले समझा देती हूँ। क्लियर है, यस और नो? तो सबसे पहले हम कुड पे यूज़ करेंगे, ठीक है। अब मुझे आप कुड के कमेंट सेक्शन में एग्जांपल्स दीजिए जब तक मैं ये बोर्ड को इरेज कर रही हूँ। जल्दी जल्दी कोई भी सेंटेंस आप रैंडम दीजिए, उसी को हम यूटिलाइज करेंगे करंट सेशन में, ठीक है। तो आप मुझे कुड यूज़ करते हुए कोई भी सेंटेंस बताइए, मैं कह रही हूँ कोई भी सेंटेंस यहाँ पे बता दीजिए, ठीक है। चलो अब हम यूज़ करते हैं इसको, ओके। चलो अब हमारा सबसे पहला आ गया कुड, क्या आ गया? कुड, क्लियर है। अब पहली बात देखो, एबिलिटी, पॉसिबिलिटी, परमिशन या ऑब्लिगेशन, ठीक है। तो यहाँ पे हम सबसे पहला यूज कर रहे हैं कुड को, किसको कर रहे हैं? कुड को, ठीक है। अब कुड को आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए, मैं कह रही हूँ कॉपी में लिख लीजिए वरना आपको भूल जाओगे, ठीक है। ओके, कुड में हमारी तीन कंडीशन आ सकती हैं या चार कंडीशंस जो अभी हमने बोली, हाँ या ना? यस। पहला आ गया हमारा पोलाइट रिक्वेस्ट, ठीक है, पोलाइट रिक्वेस्ट। अब मैं कह रही हूँ, देखो बेटा यहाँ पे मैंने आपको क्या बोला कि रिक्वेस्ट हो सकती है, मतलब ऑब्लिगेशन, यस और नो, ठीक है, रिक्वेस्ट। तो यहाँ पे देखो, या तो आप कोई पोलाइट रिक्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है, आपकी ड्यूटी है, आप रिक्वेस्ट कर सकते हो, या आप अपनी एबिलिटी के बारे में बता सकते हो। किसके बारे में बोल रही हूँ बेटा? एबिलिटी के बारे में बोल रही हूँ। और कौन कौन से वर्ड्स होते हैं फिर, या हम कर सकते हैं नरेशंस के बारे में, ठीक है। इनका यूसेज देखो बेटा, ठीक है, ओके। यहाँ पे आपने लिख लिया, हाँ या ना? जल्दी मुझे बताइए बेटा, साथ साथ लिखते जाइए। एग्जाम्पल देखो, पहला एग्जाम्पल, ठीक है, मैं कह रही हूँ पहला एग्जाम्पल देखो, कुड, लिख रहे हो या नहीं लिख रहे हो, जल्दी बताओ। कुड यू प्लीज, लिखो, पहले लिखो, ओपन द विंडो, ठीक है, पहला एग्जाम्पल लिख लिया, could you please open the window. अब यहाँ पे बच्चा कुड का यूज कैसे लिख रखा है, हम एबिलिटी को बता रहे हैं, ठीक है, या हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं। और हमने क्या करा था, परमिशन के बारे में पढ़ा है, हाँ परमिशन के बारे में भी पढ़ा है, ठीक है। मैं वो वर्ड्स लिख रही हूँ जो मैंने स्लाइड में लिखे हैं, ठीक है। परमिशन, पॉसिबिलिटी या ऑब्लिगेशन, परमिशन, पॉसिबिलिटी या ऑब्लिगेशन, ठीक है। अब ये बताओ इस सेंटेंस में कुड को कैसे यूज किया गया है। Could you please open the window, could you please open the window, यहाँ पे रिक्वेस्ट करी गई है। मैंने आपको पहले कहा कुड को हम एबिलिटी के यूज में कर सकते हैं, किसी को रिक्वेस्ट करनी हो तब यूज कर सकते हैं, या नरेशन में यूज कर सकते हैं। तो क्या हम पॉसिबिलिटी मान के चल सकते हैं इसे, या परमिशन मांग के चल सकते हैं? जल्दी बताओ मुझे, जल्दी। मैम यहाँ पे ना हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, could you please open the window, please का फॉर्म आ गया, हम यहाँ पे कुड का क्या कर रहे हैं बेटा, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। क्लियर है यहाँ तक? आगे चल सकते हैं, और एग्जाम्पल दूं आपको यहाँ पे, जल्दी मुझे बताओ। Could you please turn music down. Handwriting समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, जल्दी बताओ। आज अब मैं ट्राई कर रही हूँ बेटा आप सबके लिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कुड का क्या यूज कर रखा है मैम, परमिशन ग्रांट कर रहे हैं हम, परमिशन मांग रहे हैं, नहीं, ठीक है। पॉसिबिलिटी मांग रहे हैं, नहीं, पॉसिबिलिटी कहाँ से आ गई, ऑब्लिगेशन हमारी ड्यूटी है, नहीं, हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। और polite request is equals to permission नहीं हो जाएगा, ठीक है, मैंने परमिशन मांग रही हूँ मैं, could you please open the window, क्या आप प्लीज विंडो को ओपन कर सकते हैं। किसी की ग्रांट मांग रही हूँ मैं, तो ग्रांट मांग रही हूँ, या हम इसको रिक्वेस्ट में भी तो बोल सकते हैं बच्चा। येस और नो, जल्दी बताइए मुझे। अब देखो third, third usage, could you fetch those books. Example देखो, एग्जाम्पल देख लो। अब यहाँ पे देखो बेटा कुड को यूज कर रखा है, ठीक है। अब इसमें बताइए एबिलिटी है, पोलाइट रिक्वेस्ट है या नरेशंस है, ठीक है। इसमें कंफ्यूजन मत क्रिएट कीजिए, मैंने आपको इसके तीन कीवर्ड्स दे दिए। जल्दी मुझे बताइए इसमें आप क्या बोलोगे, could you fetch those books, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। ओके, अब देखो यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ, could you fetch those book, आप परमिशन मांग रहे हो, परमिशन मांग रहे हो या रिक्वेस्ट कर सकते हो, ठीक है। आपको यहाँ पे यूज करना है कि कुड को हम कैसे यूज कर सकते हैं। हम या तो रिक्वेस्ट में यूज कर सकते हैं, हम या तो एबिलिटी में यूज कर सकते हैं, या हमारे को कुछ बोलना है, इट मीन नरेशन में यूज कर सकते हैं। क्लियर है, यस और नो। अब देखो, when I was young I could run one mile. जब मैं यंग था तो मैं एक माइल भाग सकता था। When I was young I could run. अब यहाँ पे कुड को क्या है, जब मैं यंग था, पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं, जब मैं बच्चा था तब मैं इतना भाग सकता था। क्या था, इतना भाग सकता था। तो बेटा यहाँ पे कुड कैसे यूज हुआ बेटा, पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी दिखा रहा है कि हाँ ये संभावना दिखा रहा है कि जब मैं बच्चा था तो मैं तब भाग सकता था। ओके, तो यहाँ पे मैंने पास्ट में यूज कर लिया ना कुड को, कैन का पास्ट कुड, ठीक है। मैं पास्ट टेंस की बात कर रही हूँ यहाँ पे। क्लियर हुआ या नहीं हुआ, जल्दी बताओ मुझे, ताकि मैं मे पे स्टार्ट करूं डिस्कशन। जल्दी बताओ मुझे, क्लियर है, जल्दी बताओ। देखो बेटा यहाँ पे मैंने आपको कहा कुड, मैंने यहाँ पे कहा could you please open the window, मैं आपसे पोलाइट रिक्वेस्ट कर रही हूँ, क्या आप विंडो को ओपन कर सकते हो, ठीक है। आगे देखो, could you please turn the music down, क्या आप ये जो म्यूजिक चला के बैठे हो इसे बंद कर सकते हो। Could you fetch those book, आप यहाँ पे भी रिक्वेस्ट कर रहे हो। When I was young I could run one mile, तो यहाँ पे आपको एबिलिटी बता रहे हैं, क्या बता रहे हैं? एबिलिटी बता रहे हैं, ठीक है। जल्दी बताओ, क्लियर हो गया? यस और no? When I was young I could run one mile, मतलब यहाँ पे आपको क्या बता रहे हैं? एबिलिटी बता रहे हैं। क्लियर है? अब मैं पॉसिबिलिटी का एग्जाम्पल दे दूं, जल्दी बताओ। देखो fifth example, can I erase these examples? आपने साथ साथ कॉपी में लिखे हैं, जल्दी बताओ मुझे, जल्दी बताओ बच्चा। What is this is going on, wait a second. हम्म, तो यहाँ देखो, अब मैं आपको ये बता रही हूँ कि ये एबिलिटी है बेटा, मैंने पॉसिबिलिटी गलती से बोल दिया था, तो प्लीज़ अब करेक्ट मत कीजिएगा मुझे, मुझे पता है मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे when I was young I could run one mile, मैं अपने बारे में आपको बता रही हूँ। किसके बारे में बता रही हूँ बच्चा? मैं अपने बारे में बता रही हूँ, मैं आपको अपनी एबिलिटी बता रही हूँ, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखो एक और, he said when he was of mine age, mine age, he could sing very well. ठीक है, यहाँ पे ना थोड़ा आपको साथ साथ लिखना पड़ेगा, ठीक है। He said when he was mine age, when he was of mine age, जब वो मेरी उम्र का था है, तो he could sing very well, तो वो ज़्यादा अच्छा गा सकता था। यहाँ पे कुड, हमें नहीं पता कि वो गा सकता है या नहीं गा सकता, हमें नहीं पता, लेकिन हाँ पॉसिबिलिटी दिख रही है कि उसने कहा कि जब वो मेरी एज का होगा he could sing very well, वो अच्छा गा सकता होगा, वो बोल रहा है, मैं आपको नहीं बोल रही, मैं अपनी एबिलिटी नहीं बता रही हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा बच्चा, यहाँ पे पॉसिबिलिटी आ जाएगा। तो मैंने आपको पॉसिबिलिटी का दे दिया, मैंने आपको एबिलिटी रिक्वेस्ट के एग्जाम्पल्स दे दिए। आगे हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, मैं कह रही हूँ इमेंस एग्जाम्पल्स हैं, तो आपको यहाँ पे नहीं कुछ डाउट होना चाहिए। कुड को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, मे को आगे मैं एक्सप्लेन करती हूँ, ठीक है, लेकिन उससे पहले मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिख रखे हैं, तो इससे हम थोड़ा क्लियर कर लेते हैं, फिर हम मे पे डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। क्लियर है आपको? यस और नो, जल्दी मुझे बताइए, जल्दी जल्दी बताइए। अब क्लियर है? जिनको डाउट है बेटा इन एग्जाम्पल से और क्लियर हो जाएगा। She can speak six languages, she can speak six languages. अब यहाँ पे कैन क्या है? पॉसिबिलिटी है। मैं आपको कीवर्ड्स बता दूं, यहाँ पे हमने बोला पॉसिबिलिटी, ठीक है, एबिलिटी, ठीक है, और यहाँ पे मैंने क्या बोला था? परमिशन, ठीक है, और क्या क्या बोला है जल्दी बताओ मुझे। और मैंने यहाँ पे बोला था ऑब्लिगेशन, ठीक है, क्या मतलब ऑब्लिगेशन, ठीक है, ये वाले कीवर्ड्स बताए हैं मैंने आपको, ठीक है। अब यहाँ पे रिक्वेस्ट भी आ सकती है, ठीक है, ओके, रिक्वेस्ट भी आ सकती है। Okay, she can speak six languages. अब ये आप बताइए मुझे, ये पॉसिबिलिटी है, एबिलिटी है, परमिशन है या ऑब्लिगेशन है? ऑब्लिगेशन मतलब ड्यूटी, परमिशन मतलब आप परमिशन लेते हो, एबिलिटी मतलब कि, एबिलिटी मतलब कि आप कुछ बता रहे हो अपनी अहमियत, और पॉसिबिलिटी मतलब संभावना, संभावना कि ये हो सकता है। She can speak six languages, ability बता रहे हो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चा, ये क्या है? आप सेंटेंस का मीनिंग देखो, she can speak, uh, speak six languages, वो छह लैंग्वेजेस बता पढ़ा सकती है। तो आप किसी के बारे में बात कर रहे हो, किसी की एबिलिटी के बारे में बात कर रहे हो, किसके बारे में बात कर रहे हो, जल्दी बताओ, ठीक है। My grandfather could play golf very well, हम अपने ग्रैंडफादर की एबिलिटी बता रहे हैं, पॉसिबिलिटी बता रहे हैं, जल्दी बताओ, कमेंट तो कर दो, जल्दी बताओ। देखो, my grandfather could play golf very well, तो यहाँ पे हम किसी के बारे में, किसी की अहमियत के बारे में बता रहे हैं, क्लियर है, किसी की गट्स के बारे में बता रहे हैं, तो ये अब एबिलिटी आ सकता है, हाँ आ सकता है। Children must do their homework, children must do their homework, क्या बोल रही हूं मैं? पॉसिबिलिटी। क्या बोल रही हूं मैं? या पॉसिबिलिटी के बारे में बात कर रही हूँ कि चिल्ड्रंस को काम करना चाहिए, पॉसिबिलिटी है। चिल्ड्रन करे ना करे हमें क्या पता, बच्चे करे ना करे। अब मैंने आपको कहा कि मेरे को आंसर्स दो, कोई बच्चा दे रहा है? नहीं दे रहा, तो ये क्या है? मे-, मेरे लिए तो पॉसिबिलिटी है ना कि हाँ भाई बच्चे कमेंट कर सकते हैं, यस और नो। आगे देखें, चलो, we have to wear a uniform at work, हमें यूनिफॉर्म पहननी है कहाँ? जब हम काम पे जाते हैं। पॉसिबिलिटी है, क्या है? पॉसिबिलिटी है। क्यों पॉसिबिलिटी है? कई बंदे जब ऑफिस में आ रहे हैं कोई ड्रेस कोड नहीं पहन के आ रहा, तो पॉसिबिलिटी है, हमें गाइडलाइंस मिल गई, ठीक है। आगे देखो, ओके, you should, अब यहाँ देखो मैंने हैव को यूज कर रखा है, शुड को यूज कर रखा है, मस्ट को, कैन को, कुड को, इन सबको मैं डिटेल में समझाऊंगी। क्या कह रही हूँ? इन सबको मैं डिटेल में समझाऊंगी। You should stop smoking, you should मतलब कि आपको ये जो स्मोक करते हो ना, इसको स्टॉप करना चाहिए। पॉसिबिलिटी है कि बंदा छोड़ेगा, पॉसिबिलिटी है कि बंदा नहीं छोड़ेगा, क्लियर है? यस और नो? ठीक है, अब आप बच्चे मेरे को पॉसिबिलिटी दिखाओगे कि आप मेरे साथ कोऑपरेट करोगे आज? मुझे नहीं लग रहा, मुझे नहीं लग रहा। Could I leave early today please? आज मैं जल्दी जा सकता हूँ। बच्चे तो परमिशन लिए बिना ही भागते हैं क्लास से, ऑनलाइन है ना, कभी भी स्विच कर लो कोई भी चैनल पे। ठीक है, could I leave early today please. अब बेटा कुड यहाँ पे क्या यूज कर रहे हैं? मैम परमिशन मांग रहे हैं। क्या मांग रहे हैं? परमिशन मांग रहे हैं। क्लियर हुआ? हाँ या ना? अब मैं कह रही हूँ modals क्या हैं, वो वर्ब के फॉर्म हैं जिसे हम पॉसिबिलिटी, एबिलिटी, परमिशन और ऑब्लिगेशन में यूज कर सकते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है। You may not use the car tonight, you may not use the car tonight. ठीक है, तो यहाँ पे मे को देखोगे ना बेटा, तो यहाँ पे परमिशन नहीं मिली हमें, हमें परमिशन नहीं मिली कि हमारे को ये कार यूज करनी है या नहीं करनी है, तो बेटा ये परमिशन में आ गया। क्लियर? आगे चले, चलो। Can we swim this in this lake? क्या हम इस लेक में स्विम कर सकते हैं? अब यहाँ पे कैन का किस फॉर्म में यूज आया? सारे सो रहे हो क्या आज? सारे के सारे सो रहे हो? कोई तो मुझे बता दो, कोई डाउट ही है वही पूछ लो, जल्दी बताओ। Can we swim in the lake? Can क्या है मैम? यहाँ पे हम परमिशन मांग रहे हैं। क्या कर रहे हैं बेटा? हम यहाँ पे परमिशन मांग रहे हैं। क्लियर है? Okay. It's snowing so it must be very cold outside. ठीक है, it's snowing so it must be very cold outside. तो यहाँ पे बच्चा देखो, हम यहाँ पे अपनी प्रेडिक्शन लगा रहे हैं, प्रोबेबिलिटी लगा रहे हैं। तो प्रोबेबिलिटी या possibility? Probability is equal to possibility. तो यहाँ पे क्या है? It's snowing so it must be very cold outside. हम अपनी पॉसिबिलिटी लगा रहे हैं कि शायद यहाँ पे स्नो आ रही है, तो इट मीन्स कि वहाँ पे क्या होगा, बहुत ज़्यादा ठंड होगी। हम पॉसिबिलिटी लगा रहे हैं यहाँ पे। क्लियर है? यस और नो? ठीक है, तो आगे चल सकते हैं बेटा। इस एग्जाम्पल्स में आपको कोई डाउट है? Children must do their homework, children must do their homework. क्या है? एबिलिटी यूज हो सकती है। चिल्ड्रंस को हमेशा अपना काम करना चाहिए क्योंकि उनमें इतनी एबिलिटी है। तो एक वर्ड को मैं कह रही हूँ, एक वर्ड को हम पॉसिबिलिटी भी लगा सकते हैं, एबिलिटी भी लगा सकते हैं, बस हमारे को सेंटेंस का मीनिंग समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, अब पहला क्विज आएगा आपका इसके बाद। ठीक है, तो क्विज देखो, बेसिक टू क्वेश्चंस हैं, यहाँ तक समझ में आ गया तो आपको क्लियर है। Question number one, modal is use to express, modals are use to express क्या होता है जल्दी बताओ।
एबिलिटी, पॉसिबिलिटी, परमिशन या ऑल ऑफ द अबव। अभी ये चार एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए थे, जल्दी बेटा बता दो, हंसो मत, बता दो ना प्लीज, I am just waiting, जल्दी जल्दी बेटा बताओ। दिख रहा है आपको स्क्रीन पे? अब तो मैं साइड में हूँ, जूम भी है, ठीक है, आगे देखो। हाँ, example of modals are can, may, shall या ऑल ऑफ अबव। बेटा अभी एग्जाम्पल्स तो बोले हैं, डिटेल में नहीं पढ़ाया बट अभी बोले तो हैं, जल्दी बताओ, कैन, मे, शल या ऑल ऑफ अबव। जल्दी बेटा, जल्दी जल्दी बता दो प्लीज, मेरे को बता दो। डन, ओके, अब मैं बताती हूँ, बहुत ही सिंपल था, ठीक है, बहुत ही सिंपल था, ठीक है। तो पहला देखो, modal is use to express, जो modals होते हैं, हम कहीं वर्ब होते हैं, वो यूज टू एक्सप्रेस किसी की अहमियत को बताना, एबिलिटी को बताना, ठीक है, किसी की पॉसिबिलिटी, संभावना को बताना, ठीक है, किसी की परमिशन को ग्रांट लेना कि हम ये काम करें या ना करें, ठीक है, और साथ ही साथ डी होता है हमारा ऑल ऑफ अबव। क्लियर है, यस और नो? ठीक है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल्स ऑफ मॉडल मैंने बताया था, कैन, मे, शल या ऑल ऑफ अबव। तो यहाँ पे डी पार्ट हो गया ना हमारा करेक्ट बेटा फर्स्ट में, क्योंकि ये सारी की सारी इंक्लूडेड थी चीजें, है ना। तो यहाँ मॉडल आर एग्जाम्पल, यहाँ पे कैन, मे, शल या डी, तो इसका भी आंसर डी होगा ना, ठीक है। आगे चल चलो, अब एग्जाम्पल ऑफ मॉडल में मैंने आपको डिस्कशन करा दी थी कुड पे, किस पे करा दी है, कुड पे। अब हमारा आएगा सेकंड मे पे, किस पे आएगा बच्चा, मे पे, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे साथ अपनी कॉपी को खोल लीजिए, मैं कह रही हूँ कॉपी को खोल लीजिए और जो मैं कह रही हूँ उसे लिखिए, ठीक है। अब मे यहाँ पे होता है, हमारे कीवर्ड्स मे में कौन-कौन से आ सकते हैं बेटा, जल्दी मुझे बताओ, जल्दी बेटा बताओ। पॉसिबिलिटी, ठीक है, पॉसिबिलिटी, परमिशन, ओके, और बताओ, और बताओ, या ब्लेसिंग, या हम ये कह सकते हैं ब्लेसिंग। अब ब्लेसिंग मतलब कि एबिलिटी हो सकता है, परमिशन हो सकता है, ठीक है। अब मैं आपको कहूँ ब्लेसिंग, मैम ये कीवर्ड तो हमने पढ़ा ही नहीं, ये कीवर्ड पढ़ा ही नहीं बेटा, ब्लेसिंग भी आएगा, मैं आपको एग्जाम्पल बताती हूँ, ठीक है। फोर कीवर्ड्स तो हमारे यही हैं कि modals हमें ये बताते हैं, लेकिन अगर परमिशन में देखेंगे मे ऐसा यूज होगा जो आपको ब्लेसिंग दे रहे होंगे, ठीक है, उसमें परमिशन नहीं आएगी, परमिशन का ही पार्ट होता है ब्लेसिंग, लेकिन आप देखोगे परमिशन मतलब कि कोई चीज़ों को ग्रांट देना, ठीक है, हाँ बेटा कर लो ये काम। ब्लेसिंग मतलब कि बेटा आप सफल होंगे, तो यहाँ पे मैं क्या बोल रही हूँ, ब्लेसिंग कर रही हूँ, ठीक है। तो ये इसी का पार्ट है, बस अलग से क्लासिफाइड वर्जन में यहाँ पे लिखा हुआ है। अब ब्लेसिंग का मैं आपको एग्जांपल देती हूँ यहाँ पे, मे गॉड ब्लेस यू, मैं आप सबको कह देती हूँ, बहुत बारी कमेंट में बोला, ठीक है। मे, अब मे का यूज हो रहा है, मैं परमिशन थो-, मैं आपको परमिशन थोड़ी दे रही हूँ भगवान को कहने के लिए कि हाँ आपको ब्लेस कर दे, नहीं, मैं भगवान से आपके लिए ब्लेसिंग मांग रही हूँ। तो यहाँ पे मे को हम यूज करेंगे ब्लेसिंग के तौर पे, मतलब कि आशीर्वाद के रूप में। क्लियर है या नहीं है? अब देखो पॉसिबिलिटी का, ही मे कम टुडे। अब मुझे लग रहा है जो बच्चे पिछली बारी क्लास में नहीं आए थे वो इस बारी क्लास में ज़रूर आएंगे, क्योंकि अब मैं साथ-साथ लिख भी रही हूँ, ठीक है, सब कुछ लिख के नहीं आई। तो अगर आपको मैं यहाँ पे कहूँ, यहाँ पे मे किस में यूज़ हो रहा है, पॉसिबिलिटी में। क्लियर है? यस और नो? जल्दी मुझे बताइए, जल्दी बताइए। अब देखो आप अपने कहाँ गए, स्कूल में गए, मतलब कि कहीं गए, ठीक है, घूमने गए, तो you may buy something, you may buy something if you want, ठीक है, ठीक है, पहले लिख लो example, you may buy something if you want. अब बेटा यहाँ पे मे कैसे यूज कर रहे हो आप ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, you may buy something if you want. May मतलब कि आप कहीं घूमने गए और आपके पेरेंट्स ने बोल दिया कि अगर तुम्हारे को ये चीज पसंद आ रही है ना तो इसको खरीद लो, ये चीज पसंद आ रही है ना तो इसे खरीद लो। अब मे बेटा यहाँ पे क्या आया, मे बेटा यहाँ पे परमिशन मिली ना आपको। तो मैंने आपको यहाँ पे क्या कहा कि मे को यूज करते हुए आप पॉसिबिलिटी को यूज कर सकते हो, परमिशन को यूज कर सकते हो, या आपको ब्लेसिंग चाहिए किसी की, परमिशन का ही सब पार्ट आ जाएगा ब्लेसिंग, लेकिन परमिशन अलग होता है जिसमें आपको येस और नो का आंसर देना होता है, और ब्लेसिंग में आप सिर्फ thank you बोलते हो। क्या बोलते हो? Thank you बोलते हो। लेकिन हमने बोला है कि एग्जाम्पल ऑफ मॉडल वर्ब में हमने चार कीवर्ड्स ही पढ़े हैं, पॉसिबिलिटी, परमिशन, ठीक है, आगे एबिलिटी या ऑब्लिगेशन मतलब ड्यूटी, ठीक है। लेकिन अगर आपको ये वर्ड दिख जाए, आपको यहाँ पे कीवर्ड्स ना दिखे तो आप क्या बोलोगे? मैम यहाँ तो ये परमिशन का ही होगा, लेकिन ये सब पार्ट है ब्लेसिंग। क्या है? ब्लेसिंग। तो मे का यूज हम कैसे कर सकते हैं? ब्लेसिंग के तौर पे भी। क्लियर है? यस और नो? अब यहाँ पे ना कोई सॉल्ड एग्जाम्पल्स हैं, मैंने आपके लिए लिखे हैं, ठीक है, सॉल्ड एग्जाम्पल हैं, हम इसको देख लेते हैं। अभी तक हमने किस पे बेटा बात करी है? कुड पे मैंने आपको डिस्कशन कराई है और मे पे कराई है। कुड का, मे का ही पास्ट टेंस में माइट आ जाएगा। एक बार हम रीड आउट करके, कोई डाउट होगा तो आप मुझे बता दीजिएगा अभी के अभी, ठीक है। कुड मतलब एबिलिटी इन पास्ट, कैन का पास्ट टेंस होता है, हाँ, एबिलिटी इन पास्ट।
When I was younger I could run fast. तो मैंने आपको एबिलिटी बता दी अपनी, क्या बता दी मैंने आपको? एबिलिटी बता दी अपनी। यहाँ पे एबिलिटी से यूज कर रही हूँ ना बच्चा मैं। व्हेन आई वाज यंगर, जब मैं जवान था तो मैं बहुत जल्दी भाग सकता था। मैंने आपको यहाँ पे एबिलिटी बता दी, ठीक है, एबिलिटी अपनी क्या बताई, अपनी एबिलिटी बता दी। क्लियर है? ओके। पोलाइट परमिशन, मैंने आपको कहा परमिशन लेने के लिए, तो आप कहोगे पोलाइट परमिशन या रिक्वेस्ट हम कर सकते हैं इसमें, हाँ ठीक है, रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, परमिशन में ही तो रिक्वेस्ट भी आ सकता है, हाँ परमिशन में ही रिक्वेस्ट आ सकता है क्योंकि आंसर येस और नो में होगा। Excuse me, could I just say something, मैंने आप बच्चों को कहा एक्सक्यूज मी बच्चों क्या मैं कुछ बोल सकती हूँ, एक बार ही बोलने तो फिर कमेंट करना, ठीक है। तो मैंने आपसे पोलाइट परमिशन मांगी, क्या मैं आप सबको कुछ बोल सकती हूँ, तो excuse me could I just say something, क्या मैं आपको कुछ बोल सकती हूँ। यहाँ पे कुड कैसे यूज हुआ, पोलाइट परमिशन में। कैसे यूज हुआ, पोलाइट परमिशन में, ठीक है। अब पॉसिबिलिटी को देखो, अगर हम कुड को यूज करेंगे, पॉसिबिलिटी को देखो अगर हम यहाँ पे कुड को यूज करेंगे, ठीक है। इट कुड रेन टुमारो, अब कुड यहाँ पे कैसे यूज हुआ बच्चा, पॉसिबिलिटी मतलब कि संभावना कि इट कुड रेन टुमारो, कल बारिश आ सकती है। कैसे आ सकती है, कल बारिश आ सकती है। जब हम पॉसिबिलिटी के बारे में बात करते हैं या परमिशन के बारे में बात करते हैं तो हम देखेंगे कुड प्रेजेंट में भी यूज हो सकता है। टेंसेस मैं पढ़ाऊंगी बट जितना अभी पढ़ रहे हो उसी को समझो। कुड को हम कैसे यूज कर सकते हैं, सिंपल। टेंसेस जब पढ़ेंगे और क्लैरिटी आएगी आपको इन टॉपिक्स पे, बट आप सबने डिमांड करी है modals पे तो मुझे modals पढ़ाना पड़ा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे कुड क्या है, पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी है, संभावना है। इट कुड रन टुमारो, तो कुड यहाँ पे क्या है, पॉसिबिलिटी। अब मे के बारे में डिस्कशन कर लें, मैंने आपको वैसे बहुत एग्जाम्पल्स दिए हैं लेकिन एक बारी हमारे को यहाँ पे फॉर्म में भी पढ़ना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप देखो, अगर हमने किसी से परमिशन मांगी, किसी से परमिशन मांगी, may I use your phone please, क्या मैं आपका फ़ोन यूज़ कर सकता हूँ, क्या मैं आपका फ़ोन यूज़ कर सकता हूँ। तो बेटा वैसे कोई यूज़ नहीं करने देता अपना फ़ोन, है ना, हम तो हाथ भी ना लगाने दें अपना फ़ोन किसी को। अब देखो, may I use your phone please, तो बेटा ये परमिशन मांग रहे हो, परमिशन मतलब कि इसका फॉर्म येस में आ सकता है आंसर, या नो में आएगा, ठीक है, येस में आएगा या नो में आएगा। अब देखो आगे, पॉसिबिलिटी या प्रोबेबिलिटी, पॉसिबिलिटी या प्रोबेबिलिटी, पॉसिबिलिटी का ही दूसरा नाम हो गया प्रोबेबिलिटी, संभावना।
कई बुक्स में आपको पॉसिबिलिटी दे रखा होगा, कई बुक में प्रोबेबिलिटी दे रखा होगा, ठीक है। तो आपको डाउट नहीं लाना यहाँ पे, पॉसिबिलिटी इक्वल्स टू प्रोबेबिलिटी, ठीक है। प्रोबेबिलिटी भी संभावना, पॉसिबिलिटी भी हाँ भाई हो सकता है या नहीं हो सकता, ठीक है। आगे देखो, इट मे रेन टुमारो। अब यहाँ पे क्या है, it may rain tomorrow, it could rain tomorrow. यहाँ पॉसिबिलिटी आई कि यहाँ पे हमने अपने बारे में देखो, इन दोनों के एग्जाम्पल्स देखो, यहाँ पे देखो example, it could rain tomorrow, could भी यूज हो सकता है, इट मे रेन टुमारो ये भी यूज हो सकता है। लेकिन अगर आप यहाँ देखोगे ना तो मे में आपको क्या आ रहा है कि आप अपने सजेशन दे रहे हो यहाँ पे, ठीक है। इट कुड रन टुमारो मतलब कि आप अपने मन की बात कह रहे हो कि मौसम देख के ना हमें ऐसा लग रहा है कि बारिश आएगी। तो एक वर्ड को, या मैं ये कहूँ एक मॉडल को आप डिफरेंट टर्म्स में यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे पॉसिबिलिटी देखो, मतलब प्रोबेबिलिटी ज़्यादा लगा रहे हो आप, ठीक है। क्या इट मे रेन टुमारो, आप यहाँ पे सोच रहे हो, पॉसिबिलिटी दिखा रहे हो। कुड भी यूज कर सकते हैं, मे भी यूज कर सकते हैं। एक वर्ड को हम सेंटेंस में, एक मॉडल को हम डिफरेंट फॉर्म्स में यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो माइट, पास्ट, ठीक है। पोलाइट परमिशन लेना चाहें, might I suggest an idea, might I suggest an idea, क्या मैं कोई सजेशन दे सकता हूँ? माइट की जगह मे यूज कर सकते हो? हाँ कर सकते हैं। मे आई सजेस्ट एन आइडिया, क्या मैं आइडिया दे सकता हूँ? लेकिन माइट मतलब कि यहाँ पे मैं कह रही हूँ कि एक वर्ड को आप डिफरेंटली कभी भी यूज कर सकते हो, ठीक है। आप बोलोगे मैम यहाँ मे की जगह माइट आ सकता है, कुड की जगह कैन आ सकता है, आ सकता है, आ सकता है, लेकिन हमें ये modals का क्या मतलब, हम अपने मन की बात कह रहे हैं, ठीक है, हम अपनी इच्छा जाहिर कर रहे हैं। तो यहाँ पे माइट आई सजेस्ट एन आइडिया, क्या मैं आपको कोई आइडिया दूं, तो ये भी सेंटेंस करेक्ट होगा, ठीक है। I might go on holiday to Australia next year, next year मैं ऑस्ट्रेलिया घूमने जा सकती हूँ। I may go to holiday, I may go to holiday, ठीक है। तो मे भी आ सकता है और माइट भी यहाँ पे आ सकता है। तो एक सेंटेंस में आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट यूटिलाइज दिखेंगे, एक वर्ड को हम कैसे यूज कर सकते हैं। क्लियर है? यस और नो? जल्दी जल्दी बताइए, यहाँ तक आपको क्लियर है? बोलो बेटा, यहाँ तक आपको क्लियर है? यस और नो? ओके, अब देखो यहाँ पे शुड, ठीक है, एक, एक जगह लिखो शुड और एक जगह लिखो मस्ट, ठीक है। हम इन्हें अलग-अलग फॉर्म में कैसे यूज कर सकते हैं, ठीक है, एक ही वर्ड को हम डिफरेंट मीनिंग्स को कैसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। शुड मतलब हम किसी को एडवाइस दे रहे हैं, शुड मतलब हम किसी को यहाँ पे एडवाइस दे रहे हैं। मस्ट मतलब कि हम यहाँ पे कंपल्शन कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? कंपल्शन कर रहे हैं या किसी को ड्यूटी दे रहे हैं। कंपल्शन का क्या मतलब हुआ कि भाई ये तो हमें काम करना ही करना है, ठीक है, या हम ऑब्लिगेशन दे रहे हैं, या हमारे को ये लगता है कि ये हमारी क्या है, स्ट्रॉन्ग ड्यूटी है, तो यहाँ पे ब्रैकेट में लिखो स्ट्रॉन्ग ड्यूटी है, ठीक है। मैं समझाऊंगी बेटा, बहुत एग्जाम्पल्स हैं आगे भी, ठीक है। एक बार आप मेरे साथ लिख लोगे आपको कुछ नहीं जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ हमारे यहाँ पे आ जाएगी प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी मतलब पॉसिबिलिटी, तो आपको यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं लेके आनी है, ठीक है। अब मैंने कहा कि बेटा बहुत देर हो गई, आप मेरे से मिलने आए, मैंने आप सबको कहा आपको ना बेटा बहुत देर हो गई, अब अपने घर जाओ, ठीक है, आप घर जाओ। तो आप इंग्लिश में उसे कैसे बोलेंगे? I am just waiting for your answer. देखो, you should go home now, you should go home now. अब यहाँ पे बेटा क्या हुआ, शुड को मैंने परमिशन या एडवाइस देने के लिए कही? हाँ बेटा, मैंने आपको एडवाइस करी है। क्या करी है? एडवाइस करी है कि बेटा अब आपको घर चले जाना चाहिए क्योंकि बहुत देर हो गई, ठीक है। आप कमेंट में ना उल्टे कह रहे हो, उल्टे कमेंट्स देते हो, कई बार देते हो यस और नो, कितने, ओके। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या कहा कि यू शुड स्टॉप टॉकिंग, ठीक है, यू शुड स्टॉप टॉकिंग. मैं आपको कह रही हूँ कि आप सबको यहाँ पे बात करनी बंद कर देनी चाहिए, तो यू शुड स्टॉप टॉकिंग. अब यहाँ पे क्या आ गया, एडवाइस के फॉर्म में आ गया, ठीक है। अब मैंने आपको कंपल्शन में बोला ही मस्ट अपोलोजाइज, ठीक है, he must apologise. It means क्या है, मैंने आपको यहाँ पे कहा कंपल्शन कि अब आपको क्या करना चाहिए, अपोलोजाइज करना चाहिए। तो यहाँ पे क्या आ गया, कंपल्शन आ गई। क्लियर है? इसको जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं हम, बिकॉज टाइम हमारे पास बहुत ही कम रह गया, ठीक है। अब देखो मस्ट को हम कैसे यूज कर सकते हैं अगर हमारे को स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन, मतलब कि हमारी स्ट्रॉन्ग ड्यूटी है, ठीक है। You must stop when the traffic light run red, आपको रुकना है जब ट्रैफिक लाइट क्या हो जाती है, रेड हो जाती है, ठीक है। अगर हम लॉजिकल कंक्लूजन देंगे या सर्टेनिटी के बारे में कहेंगे, मतलब कि पॉसिबिलिटी के बारे में बोलेंगे कोई चीज़, तो कैसे बोलेंगे मस्ट में, he must be very tired, वो बहुत ज़्यादा थका हुआ होगा क्योंकि वो सारा दिन काम कर रहा था। तो यहाँ पे मस्ट क्या आया, यहाँ पे पॉसिबिलिटी आ गई, ठीक है। Must not, probation, prohibition, must not मतलब ये काम नहीं करना है, मतलब कि कंपल्शन बच्चा यहाँ पे आ गई, मैं कह रही हूँ यहाँ पे कंपल्शन आ गई। You must not smoke in the hospital, मतलब कि मस्ट का यूज कैसे आ गया, मस्ट नॉट का यूज कैसे आ गया यहाँ पे, कि कंपल्शन आ गई कि आपको स्मोक नहीं करना है।
एबिलिटी, एबिलिटी क्या, I can swim, तो यहाँ पे कैन का यूज आ रहा है, तो जल्दी जल्दी हम कैन को भी पढ़ लेते हैं। कैन का क्या है, एबिलिटी, ठीक है, परमिशन या पॉसिबिलिटी। कैन को हम कैसे यूज कर सकते हैं, ध्यान से देखिए, टाइम हमारे पास बहुत ही कम रह गया है। एबिलिटी का कैसे मतलब हुआ, अगर हम कैन को एबिलिटी के यूज में करेंगे, I can swim. Permission, can I use your phone please, तो यहाँ पे हमने देखा modals को हम अलग अलग फॉर्म में यूज कर सकते हैं। पॉसिबिलिटी देखो, पॉसिबिलिटी का क्या है, स्मोकिंग कैन कॉज कैंसर, तो यहाँ पे कैन देखो कैसे यूज हुआ, पॉसिबिलिटी है, अगर आप स्मोक करोगे तो आपको कैंसर हो सकता है। परमिशन में मैंने आपको कहा can I use your phone please, तो यहाँ पे कैन को यूज हमने कैसे किया, परमिशन के तौर पे। तो मस्ट, मस्ट नॉट, कैन हमारा हो गया खत्म। अब हम नीड नॉट, शुड नॉट और हैड बेटर पे डिस्कशन करते हैं। पाँच मिनट मुझे दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। हाँ, तो नीड नॉट का क्या मतलब होता है, लैक ऑफ अनसर्टेनिटी या absence of obligation. Need not का मतलब कि हमारे को कोई परमिशन मिली जिसका आंसर था नो, मतलब कि आपको परमिशन नहीं मिली, ठीक है। I need not to buy tomatoes, तो मुझे यहाँ नीड नॉट क्या है कि मुझे टमाटोज़ को बाय नहीं करना है क्योंकि मेरे पास बहुत सारे टमाटर फ्रिज में पड़े हैं। तो ऑब्लिगेशन का आंसर मतलब कि परमिशन का आंसर नहीं है, उसमें हम नीड नॉट को यूज़ कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट ऑब्लिगेशन मतलब कि येस के फॉर्म में भी है या नो के फॉर्म में भी है, मतलब मे बी के फॉर्म में भी हो गया, ठीक है। नीड नॉट, आई शुड या ought to see the doctor, I have a terrible headache, मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है इसलिए मुझे डॉक्टर को देखना है, ठीक है। शुड, ऑट टू, अगर हम किसी को एडवाइस दे रहे हैं, यू शुड या ought to revise your lesson, जो मैंने पढ़ाया है उसे आप पढ़ के आइएगा, तो you should ought to revise your lesson हमारी एडवाइस के फॉर्म में आ गया। लॉजिकल कंक्लूजन, अगर हमारे को किसी को कंक्लूजन देना है बेटा, तो आप देखोगे he should ought to be very tired, वो ही शुड या ऑट मतलब कि इसमें हम क्या यूज़ कर सकते हैं, कोई भी वर्ड, वो बहुत ज़्यादा थका हुआ होगा क्योंकि वो सारा दिन काम कर रहा था। तो मैंने आपको कहा है एक मॉडल को आप डिफरेंट फॉर्म्स में यूज़ कर सकते हैं, डिफरेंट सेंटेंस में यूज़ कर सकते हैं। हैड बेटर, ये भी हमारा मॉडल है, अगर हमारे को इसको एडवाइस देनी होगी तो you would be better to revise your lesson. यहाँ पे मैंने कह दिया कि यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे बेटर आ गया और हमने यहाँ पे हैड बेटर को यूज़ कर लिया, ठीक है। You you had better revise your lesson. तो यहाँ पे हमने modals में अभी तक ये पढ़ा कि modals बेटा क्या होते हैं, हमारे modal verbs होते हैं जो हमारे को मन की बात बताते हैं। जैसे मोदी जी बताते हैं कि हमें एक वर्ड को हम कैसे डिफरेंट फॉर्म्स में यूज़ कर सकते हैं। होप आपको ये लेसन क्लियर हुआ। अब हम आएंगे क्विज पे। क्विज नंबर वन आपकी स्क्रीन पे, ठीक है। मतलब question, maybe is a right, maybe क्या है, maybe he is right, maybe possibility है, विशिंग है, ब्लेसिंग है। जल्दी जल्दी मुझे बताइए, ठीक है, जल्दी बताइए। Maybe he is right, जल्दी मुझे बताओ।
ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। कैन आई स्विच? जल्दी बताओ, टाइम है आपके पास, मतलब maybe he is right. Next question, last year he could not speak English. Last year वो इंग्लिश नहीं बोल पाता था। Ability in past, polite request, narration या नन ऑफ अबव। जो समझाया है ना बेटा आपको क्विज में आंसर आ जाएगा उसका, ठीक है। Last year he could not speak English, could not क्या है? Could can का पास्ट फॉर्म, प्रेजेंट में यूज भी कर सकते हैं, पास्ट में यूज कर सकते हैं। आगे, a teacher must teach student ability to about discipline. एक टीचर को ना डिसिप्लिन समझाना चाहिए बच्चों को, ठीक है। तो क्या टीचर की क्या है, कंपल्शन है टीचर को ये बताना, या टीचर की ड्यूटी होनी चाहिए, स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन होनी चाहिए, ये पॉसिबिलिटी है कि टीचर पढ़ाएगी या नहीं पढ़ाएगी, ये नन ऑफ अबव। जल्दी बताओ। A teacher must teach student ability about discipline. Must का यहाँ पे कैसे यूज कर रखा है बच्चा? कंपल्शन में, स्ट्रॉन्ग ऑब्लिगेशन में टीचर की क्या होनी चाहिए? कंपल्शन होनी चाहिए टीचर को कि डिसिप्लिन समझाए, या उसकी ड्यूटी होनी चाहिए, या उसकी पॉसिबिलिटी? जल्दी बताओ मुझे, जल्दी बेटा, आई एम जस्ट वेटिंग यार, अभी तक नहीं बताते हो तुम लोग। जल्दी बताओ मुझे, जल्दी जल्दी मुझे बताओ, जल्दी। हो गया टाइम अप? टाइम अप, चलो अब डिस्कशन कर दूं, ठीक है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आंसर्स देखो, maybe he is right, maybe बेटा जो आप कह रहे हो ना सही बोल रहे हो, तो मे बी यहाँ पे पॉसिबिलिटी आ गई कि जो आप कह रहे हो, पॉसिबिलिटी मतलब प्रोबेबिलिटी, प्रोबेबिलिटी मतलब आप 50% भी ठीक कह सकते हो या आप 100% सही कह रहे हो, तो यहाँ पे क्या आ गया, प्रोबेबिलिटी आ गई, ठीक है। Last year he could not speak English, could यहाँ पे क्या हुआ, एबिलिटी इन पास्ट, उसकी पास्ट की एबिलिटी, तभी मैंने एबिलिटी के साथ आपको हिंट देने के लिए इन पास्ट लिखा था, एबिलिटी इन पास्ट। आगे देखिए, teacher must teach student ability about the discipline. Must बोल रही हूँ मैं, टीचर की यहाँ पे अगर मैं आपको कहूँ कि डिसिप्लिन लाओ, कमेंट फालतू मत करो, डाउट है तो पूछो, तो यहाँ पे मेरी ड्यूटी है आपको बताना। तो यहाँ पे क्या है, बी पार्ट हो गया हमारा करेक्ट। होप आपको modals का लेक्चर समझ में आ गया है। अगर कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में लिखें, और प्लीज़ कल मास्टर क्लास के लिए आपको कौन सा टॉपिक चाहिए उस पर मुझे प्लीज़ बता दीजिएगा, तभी वही क्लास कल आपको लाइव मिलेगी। Thank you so much. Doubtnut पे बने रहें। Bye bye.